नमस्कार, मैं Sunil Sharma आपको स्वागत करता हूँ हमारे YouTube channel BookYourSeatNow पे। तो आज हम बात करने वाले हैं MAYO INSTITUTE OF MEDICAL SCIENCES, जिसको हम mims भी कहते हैं, MIMS, या कह लीजिए मायो मेडिकल कॉलेज, जो कि आपका barabanki उत्तर प्रदेश में सिचुएटेड है। आज हम पूरा ओवरव्यू करेंगे मायो मेडिकल कॉलेज के बारे में, क्या फीस स्ट्रक्चर जाता है, क्या हॉस्टल फीस है, क्या सिक्योरिटी है, क्या कोई बॉन्ड भी है इसका, कि जैसे कि आपको मालूम ही होगा कि सुभारती में आपका रूरल बॉन्ड होता है, क्या इसमें भी अवेलेबल है, प्राइवेट कॉलेज है ये आपका, ठीक है, कब इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई थी, किससे एफिलिएटेड है ये आपका, और, अ, क्या फीस स्ट्रक्चर जा रही है आपकी, <clears throat> यही सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्या हॉस्टल है, क्या आपकी फैकल्टी मिल जाती है, आप क्या आपकी इन एंड आउट टाइमिंग है, ठीक है, तो यही सब सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी इस्टेब्लिशमेंट के बारे में जान लेते हैं। यह कॉलेज आपका 2012 में इस्टेब्लिश हुआ था। तो अभी तक इसमें ऑल ओवर देखा जाए तो आपके 2 बैच पास हो चुके हैं MBBS के। तो इसमें जाहिर सी बात है अगर MBBS आपके 2 बैच पास हो चुके हैं तो इसमें PG की ब्रांच भी अवेलेबल है, ठीक है। तो <clears throat> ये तो रहा अपना इस, अ, एस्टेब्लिशमेंट के बारे में। अब एफिलिएशन जो इसका है वो आपका अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी से इसका एफिलिएशन है। ये आपका प्राइवेट कॉलेज है जो कि आपका barabanki लखनऊ से अगर देखा जाए तो ये कॉलेज आपका 30 किलोमीटर्स के अराउंड, अ, डिफर करता है, मतलब 30 किलो-, अ, किलोमीटर्स का डिफरेंस है आपका। आराम से आप एक घंटे में इधर पहुंच सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो ये तो मैंने ओवरव्यू दे दिया इसके मायो के बारे में कि क्या कब इस्टेब्लिश हुआ था, कितना ट्रैवलिंग, अ, टाइम लग जाएगा, क्या किससे एफिलिएटेड है, ठीक है। अब हम जानेंगे कितनी टोटल यूजी सीट्स ये ऑफर करता है और क्या उसकी ट्यूशन फीस आपकी जाती है। इसमें जो आपकी टोटल यूजी सीट्स हैं वो आपकी 115 सीट्स अवेलेबल हैं, जिसमें ये अपना MBBS में एडमिशन लेता है। इसकी जो अगर लास्ट ईयर की हम कट ऑफ की बात करते हैं तो इसका लास्ट ईयर का जो कट ऑफ था वो आपका 305 मीन्स 305 के अराउंड ये गया था आपका। तो अभी ने जब भी मैं ये वीडियो डाल रहा हूँ तो आपका फर्स्ट राउंड का कट ऑफ आ चुका है। तो जो, जैसे कि सबको लग रहा था कि इस बार भी यूपी का जो आपका कट ऑफ जाएगा प्राइवेट कॉलेजेस का सबका डाउन जाएगा, बट ऐसा नहीं है। हर कॉलेज में आपकी कुछ ना कुछ बढ़ती आई है, इंक्रीजमेंट हुआ है, ठीक है। तो इस कॉलेज में भी आपका इंक्रीज हुआ है, 30 टू 40 नंबर आपके इंक्रीज हुए हैं इस कॉलेज में भी आपके, ठीक है। और अब हम बात कर लेते हैं कि क्या इसमें पीजी की कितनी क्या सीट्स अवेलेबल हैं, ठीक है। जैसे कि आपको मालूम ही है कि, अ, ये आपके दो हज़ार बाईस, अ, सॉरी, 2012 में सिचु-, अ, एस्टेब्लिश हुआ था। तो जाहिर सी बात है जैसे ही आपके, अ, एक बैच पास हो जाता है आपके MBBS का, वैसे ही उनको पीजी की भी ब्रांचेस मिल जाती हैं, सीट्स अवेलेबल हो जाती हैं, सीट्स मिल जाती हैं। तो इसको भी आपकी सीट्स अवेलेबल हो गई हैं। इसमें भी अधिकतर सारे को-, सीट्स अवेलेबल हैं, ब्रांचें अवेलेबल हैं, ठीक है। इसमें जो टोटल पीजी सीट्स हैं, नंबर ऑफ पीजी सीट्स, वो आपकी 51 सीट्स अवेलेबल हैं, ठीक है। राउंड वन की पीजी की भी काउंसलिंग ओवर हो चुकी है यूपी की, तो सबको क्लियर शॉर्ट शॉर्ट डिटेल मिल गई होगी, ठीक है। तो ये तो रहा आपकी सीट्स के बारे में कि कितनी क्या सीट्स अवेलेबल हैं आपकी पीजी और यूजी में। तो मेन जो हमारी इस वीडियो का मकसद है बनाने का, वो आपका यूजी स्टूडेंट्स के लिए है, मतलब एमबीबीएस के लिए है, ठीक है। तो अब हम एमबीबीएस की फ़ीस भी जान लेते हैं कि 2021 में क्या गवर्नमेंट ने फ़ीस इसकी डिसाइड की गई है। तो जैसे कि लास्ट ईयर जो इसकी फ़ीस थी वो आपकी टेन लाख सिक्सटी सेवन के अराउंड थी आपकी, ठीक है, पर ईयर फीस जा रही थी। तो हर साल की तरह इस साल भी आपकी फ़ीस इंक्रीज़ हुई है, ठीक है। तो मान लीजिए टेन परसेंट के around, sorry six to eight percent के अराउंड फीस इंक्रीज हुई है। मीन्स इस बार जो आपकी फ़ीस जा रही है वो eleven lakh twenty one thousand one hundred sixty two per year आपकी फ़ीस जा रही है। ग्यारह लाख बाईस हज़ार के अराउंड मान लीजिए आपकी फ़ीस इसमें जा रही है पर ईयर। ये आपकी ट्यूशन फीस है। अब हम इसकी उसके बात कर लेते हैं क्या हॉस्टल जा रहा है। जो आपका हॉस्टल है वो one point five lakh per year, मतलब डेढ़ लाख रुपए पर ईयर जा रहा है। ये नॉन एसी का है। अगर आप एसी का लेते हैं तो one point seven five lakh per year आपका और एसी का जाएगा हॉस्टल का। इसी में आपका मेस इंक्लूड है, कोई एक्स्ट्रा चार्ज मेस के लिए आपको पे नहीं करना पड़ेगा। तो रही बात अब सिक्योरिटी मनी की, क्या सिक्योरिटी मनी, जैसे कि आप यू जानते हैं कि यूपी में security money at a first one time payment होती है, तो वो भी आपकी तीन लाख रुपए है। इसमें भी कोई चेंज नहीं हुआ है। लास्ट ईयर जो जा रही थी वही इस बार भी जा रही है, थ्री लाख रुपीज़। जो आपका मिसलिनियस चार्जेस है वो आपका eight eighty five thousand per year जा रहा है। Means eighty five thousand per year आपको पे करना पड़ेगा मिसलिनियस चार्जेस भी आपको, ठीक है। हॉस्टल आपका मैंडेटरी होता है एमबीबीएस में, ठीक है, तो उसमें आप कुछ गुंजाइश नहीं कर सकते हैं। एंड अब रही बात अगर हॉस्टल की बात हो रही है तो इसकी आउटिंग टाइमिंग के बारे में भी जान लेते हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि ये कॉलेज आपका barabanki में सिचुएटेड है, तो इस कॉलेज में आपको आउटिंग सिर्फ संडे को ही मिल रही है, अदर डेज आप नहीं जा सकते हैं, आपको प्रॉपर कॉलेज में ही रहना है। जो भी आपके डेली यूसेस के सामान होंगे, ठीक है, वो सब आपको कॉलेज के अंदर ही मिल जाएंगे। ग्रोसरी स्टोर भी है, कैफ़े वैफे, हर चीज़ आपको कॉलेज के अंदर ही मिल पाएगा, ठीक, मिल जाएगा। और आपको सिर्फ संडे की आउटिंग मिलेगी। आउटिंग की टाइमिंग रहेगी सुबह सात बजे से शाम नौ बजे तक आपकी आउटिंग की टाइमिंग रहेगी। इसी दिन आप सिर्फ संडे संडे को ही बाहर जा सकते हैं। तो ये मैंने आपको पूरा ओवरव्यू दे दिया है MAYO INSTITUTE OF MEDICAL SCIENCES, जिसको हम mims भी कहते हैं, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और अगर आप इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं या कोई भी अदर कोर्स कॉलेज में यूपी के, कर्नाटका, राजस्थान, महाराष्ट्र, कहीं भी आपको एडमिशन लेना चाहते हो, ठीक है, यूजी से लेकर आप पीजी, पीजी में भी आपके एमडी एमएस है, सीपीएस, एफसीपीएस, डीएनबी, यहाँ पर भी अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं, हम आपका एडमिशन प्रोवाइड कराने में पूरी सहायता करेंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।